महला कंचन बजार के रहने वाले यूबक ने लगाए भारतिक किसान यूनिन टिकैद गुट के एक साती पर जमीन पर कबजा करने के आरोप HDM को सौपा ग्यापन मंडी धनोरा थानाच्षेतर के महला कंचन बजार के रहने वाले हरवेंदर सिंग का कहना है कि उनकी जमीन पर पम्मी त्यागी सौरव पुत्र जितेंदर ने दोका धड़ी करते हुआ कबजा कर लिया जिसके बाद में उसे नसिली कोल्डिंग भी पिला दी जब उसे हो साया तो इस बात का उसे पता चला भारते किसान यूनिन के पददिकारी उसके साथ खड़े हो गए भारते किसान यूनिन के पद्धिकारी गुरमी सिंग ने बताया है कि टिकेट गुटके एक साती है जिनोंने आपसे पहले भी कईवार लोग की जमीन पर कपजा किया है जिसे अब कती बरदास नहीं किया जाएगा उन्होंने कहा है कि इस सम्मंद में हमने राकेश टिकेट जी से भी इस मामले में आगवत करा दिया है सौंबार को उव जलादीकारी राजीब राज को उन्होंने ग्यापन सौंपा है और कारवाई की महांग की है HDM ने कहा है कि मामले में जांच परताल कर उचित कारवाई की जाएगी पीडित काफी परिशान है परिशान के साथ बहुत जादा जाती करिया रही है इसलिए पूरा किसान परिवार और किसान सेक्टर इनके साथ कड़ाई कंदे से कंदर में अभी दक्की कार रहा है अब इदक की कारवाई यह हुई है कि पच्छानों खाने में सिर्फ मार्पीड का मुगत्मादार जुबा है लेकिन आज आज HDM साथ से मिलने हैं उन्होंने पूरा आसपासन दिया है कि ये फटजी बेनामा रोका जाएगा नहीं तो इनका अत्याचार बढ़ता जाएगा इनका अत्याचार का समय पूरा हो चुका है अब इनके साथ तनमंदन से साथ लगे रहेंगी उसमें से एक हमारे भारते किसानों दूर्प के पधादिकार ही है और जल्द से जल्द उनके खिलाब कारवाई करी है।